और नेक्स्ट टॉपिक हम लोग का है Microsoftexcel में QUOTATION BILL। QUOTATION BILL क्या होता है? QUOTATION BILL जैसे सपोज़ आप किसी पार्टी को जो QUOTATION देते हैं, आप जिस प्रोडक्ट को सेल कर रहे हैं उस प्रोडक्ट के लिए पार्टी कभी आपके पास आई और उस पार्टी ने डिमांड किया हमको ये ये प्रोडक्ट इतना इतना चाहिए हमको, ठीक है, तो जितना भी उनको चाहिए उस हिसाब से उसका एक QUOTATION बना के हम लोग को पार्टी को देना पड़ता है कि देखिए आपका ये प्रोडक्ट जो है इस प्राइस में आएगा, उस पर आपको इतना डिस्काउंट मिलेगा, इतना आपका टैक्स लगेगा और फाइनली जो अमाउंट आपका आ रहा है वो ये अमाउंट आपका आएगा। तो उसके लिए पहले फर्स्ट हम लोग क्या करेंगे, फर्स्ट हम लोग यहाँ पे एक पैटर्न रेडी करेंगे। पैटर्न में यहाँ पे ऐसे दे दिया प्रोडक्ट, एक छोड़कर यहाँ पे दे दिया मटेरियल, एक छोड़कर यहाँ पे टाइप कर दिया मटेरियल के बाद क्वांटिटी, एक मतलब एक एक सेल छोड़ छोड़कर हम लोग ये टाइप कर रहे हैं। इनवॉइस वैल्यू ब्रैकेट में हमने दे दिया आर एस, फिर एंटर करके एक जस्ट एक रो छोड़कर यहाँ पे टाइप कर देंगे कैलकुलेशन, कैलकुलेशन, कैलकुलेशन टाइप करके उसके बाद इसके कॉर्नर में यहाँ पे रखेंगे, यहाँ पे टाइप करेंगे बेसिक, यहाँ पे टाइप करेंगे cash discount, locational discount, amount, excise duty, सबके बारे में भी हम एक्सप्लेन कर देंगे, ठीक है। Excise duty, एडुसेस, फ्रेट, टोटल, जीएसटी और नेट टोटल। उसके बाद यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे टाइप करेंगे पर पीसेस, यहाँ पे टाइप करेंगे टोटल वैल्यू, ब्रैकेट में आर एस कर देंगे। और अब यहाँ पे हम लोग को जस्ट क्या करना है, जो जो हम लोग का हेडिंग है ना, सब हेडिंग को यहाँ से इस तरह से सिलेक्शन करना है। सिलेक्शन करने के बाद यहाँ से इसको बोल्ड करके, सेंटर करके और फॉर्मेट में जाके इसको ऑटो फिट कर देना है, ठीक है। और थोड़ा हाईलाइट कर देते हैं। अब यहाँ पे हम लोग को क्या करना है, अब हम लोग को यहाँ पे करना ये है, जो जो लेस हो रहा है, जैसे डिस्काउंट जो है वो हमेशा बिल से लेस होता है, बिल में लेस होता है, ये भी लेस होता है, पर टैक्स हमेशा ऐड होता है, किराया भी ऐड होता है, फ्राइट का मतलब किराया, और जीएसटी भी ऐड होता है, ठीक है। इस उसके बाद फिर हम लोग को क्या करना है, जहाँ जहाँ पे कैलकुलेशन हम लोग को मालूम करना है, जैसे अमाउंट यहाँ पे निकालना है तो यहाँ पे और यहाँ पे दोनों जगह पे हम लोग कंट्रोल प्रेस करके कंट्रोल को होल्ड करके रखेंगे और दोनों जगह पे क्लिक करेंगे और यहाँ से एक बॉटम बॉर्डर ले लेंगे। बॉटम बॉर्डर लेने के बाद फिर उसके बाद फ्राइट और यहाँ पे दोनों क्लिक करके इसमें भी बॉटम बॉर्डर ले लेंगे और यहाँ और यहाँ दोनों को कंट्रोल प्रेस करके सिलेक्शन करने के बाद यहाँ से हम लोग चले जाएँगे, डबल साइड बॉर्डर लेंगे, ठीक है।
अब यहाँ पे टाइप करेंगे फिर क्वांटिटी शॉर्ट में। टाइप करके यहाँ से इसको अंडरलाइन कर देंगे, सेंटर कर देंगे और थोड़ा बोल्ड कर देंगे। अब उसके बाद हम लोग यहाँ पे कैलकुलेशन निकालना है अमाउंट का। अमाउंट का फॉर्मूला क्या होगा? इक्वल्स टू बेसिक से हम लोग माइनस कर रहे हैं, ब्रैकेट ओपन देकर cash discount plus locational discount. मतलब क्या हुआ, क्योंकि हम लोग को कैश डिस्काउंट को भी माइनस करना है और लोकेशनल डिस्काउंट को भी माइनस करना है, तो क्यों ना ऐसा किया जाए कि दोनों डिस्काउंट को पहले प्लस कर लिया जाए और बेसिक से माइनस कर दिया जाए। एंटर करने पे ज़ीरो ही आएगा, बिकॉज यहाँ पे अभी कोई वैल्यू हमने पुट नहीं किया है, इसलिए यहाँ पे ज़ीरो ही आएगा। एक्साइज ड्यूटी निकालना है। एक्साइज ड्यूटी जो है आपका इंपोर्ट एक्सपोर्ट के ऊपर एक ड्यूटी चार्ज किया जाता है गवर्नमेंट की तरफ से। तो यहाँ पे एक्साइज ड्यूटी जो है कैसे निकालेंगे, इक्वल्स टू देंगे अमाउंट से इंटू एटीन परसेंट। ये परसेंटेज देखिए ये डिपेंड करता है, ठीक है, लेकिन हम लोग फिलहाल अभी एटीन परसेंट हम लोग यहाँ पे ले लिया अमाउंट से। और एडुसेस क्या होता है, एडुसेस का मतलब हो गया जहाँ जहाँ एक्साइज ड्यूटी लगता है ना वहाँ पे एडुसेस लगता है, तो उसके लिए इक्वल्स टू देंगे एक्साइज ड्यूटी से इंटू सपोज टू परसेंट दे दिया। और अब यहाँ पे फ्राइट, फ्राइट जो होता है ये डिपेंड करता है डिस्टेंस के ऊपर। अगर आप यहाँ से सपोज इस, एस्प्लेनेड जा रहे हैं तो अगर आपका बीस रुपया लगता है तो हावड़ा जाएंगे तो ज़्यादा लगेगा ना, इसलिए यहाँ पे हम लोग इसको एम्प्टी रखते हैं, कुछ नहीं डालते हैं। उसके बाद टोटल में क्या करना है, equals to sum bracket open देना है और फिर यहाँ से यहाँ तक इसको सिलेक्शन करके ब्रैकेट क्लोज कर देना है, एंटर। और जीएसटी निकालने के लिए इक्वल्स टू टोटल से इनटू सपोज टेन परसेंट दे दिया जीएसटी। और नेट टोटल में क्या करना है, टोटल प्लस जीएसटी, ठीक है, टोटल प्लस जीएसटी। इसको थोड़ा जगह नहीं मिल रहा है ना, यहाँ पे इक्वल्स टू देना है टोटल प्लस जीएसटी, दोनों को प्लस कर देना है। ये हो गया आपका पर पीस का, ये हो गया आपका पर पीस का निकालने का, यानी पर पीस का आप यहाँ से निकाल लिए, ठीक है। और उसके बाद अब आपको निकालना है मोर देन वन का, ठीक है। मोर देन वन का कैसे निकालिएगा, तो मोर देन वन निकालने के लिए आपको इक्वल्स टू देना है, सामने वाला सेल इंटू ये वाला सेल, सबको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, सामने वाला सेल इंटू ये वाला सेल इक्वल्स टू सामने वाला सेल यानी पर पीस वाला सेल और इंटू क्वांटिटी के नीचे वाला सेल इक्वल्स टू पर पीस वाला सेल इंटू ये, सबको इस तरह से क्रॉस मल्टीप्लाई हम लोग कर देंगे।
सबको क्रॉस मल्टीप्लाई, ठीक है। उसके बाद ये जब हो जाएगा तो अब एक लिंक बनाएँगे, इक्वल्स टू इस सेल का इस सेल से लिंक बनाएँगे। क्यों? क्योंकि जब हम लोग ऊपर में क्वांटिटी देंगे ऑटोमेटिकली नीचे में भी आ जाएगा। दोनों जगह पे क्वांटिटी देने का ज़रूरत नहीं, बन गया, दोनों जगह क्वांटिटी देने का ज़रूरत नहीं है। तो ये दोनों को भी थोड़ा हाईलाइट कर देते हैं, समझ में आएगा इससे। अब उसके बाद यहाँ पे इनवॉइस वैल्यू इक्वल्स टू इस सेल के साथ इसका लिंक कर देते हैं, यहाँ पे क्लिक करके एंटर, ठीक है। इसको भी थोड़ा हाईलाइट कर देते हैं अलग कलर से, ठीक है। इसको और इसको दोनों को रेड कर दिए, अब फॉन्ट कलर दोनों का वाइट कर दिया, यहाँ से बोल्ड कर दिया, साइज थोड़ा बढ़ा दिया, ठीक है। तो ये हो गया हम लोग का पूरा फॉर्मेट रेडी। अब सपोज इसको क्या करेंगे, इसको जाके फाइल में हम लोग सेव कर लेंगे, ठीक है। फाइल में किसी भी ड्राइव में हम लोग, जैसे जी ड्राइव में हमने सेव कर दिया, इसका नेम दे दिया QUOTATION BILL के नाम से सेव कर दिया। अभी हम लोग को क्या करना है, सपोज कोई बंदा आया, वो बंदा बोला मुझे सैमसंग का मोबाइल चाहिए। आपने बोला क्या चाहिए, बोला जे सेवन दे दीजिए। बोला ठीक है भैया, पर पीस का आपका प्राइस जो है वो पड़ेगा टेन थाउजेंड और उस पर जो है आपका टू हंड्रेड का discount, cash discount, one hundred का कूपन मिलेगा, लोकेशनल डिस्काउंट, और किराया जो है पर पीस का आपका फाइव रुपीज़ लगेगा, कैरिंग चार्ज। बोले ठीक है। सामने वाला बंदा बोला ठीक है भैया, एक काम कीजिए, हमको एक सौ पीस दे दीजिए। जैसे आप एक सौ पीस के लिए एंटर कीजिएगा, आपका एक सौ पीस के लिए यहाँ पे आ जाएगा। अब ये बंदा चला गया, ठीक है, सब अब सपोज ये बंदा चला गया आपका, ठीक है। थोड़ी देर के बाद इसका आप अलग से सेव एज करके रख सकते हैं, इसका मैटर को आप सेव एज कर लीजिए, ये भी तो आपका कस्टमर है ना, तो इसका बैकअप आप एक फोल्डर बना लीजिए। यहाँ पे जी ड्राइव में जाके यहाँ पे जी ड्राइव से एक फोल्डर बना लीजिए, कंट्रोल शिफ्ट एन दबाइए और यहाँ पे बिल्स बोल के एक फॉर्मेट बना, बोल्ड कर दीजिए। और ये बंदा मान लीजिए सैमसंग ले रहा है, S M zero zero one, ये पहला बिल आपने बनाया। स्लैश एक्सेप्ट नहीं करता है ना इसमें, आ, हो गया।
नहीं
अभी सपोज इसको क्लोज कर दिया आपने, फाइल को आपने क्लोज कर दिया। फाइल को क्लोज करने के बाद अब दूसरा बंदा आया तो आप फिर से उतना बनाएँगे, बहुत टाइम लगेगा। जस्ट ये जो QUOTATION BILL का फॉर्मेट है इसको ओपन कीजिए और यहाँ पे अब दूसरा प्रोडक्ट जो आ रहा बंदा लेने के लिए उसको दीजिए, उसको प्राइस बता दीजिए, उसको डिस्काउंट बता दीजिए, उसको लोकेशनल डिस्काउंट बता दीजिए और पर पीस का जो कैरिंग चार्ज यहाँ पे इनपुट कर दीजिए। करने के बाद अब यहाँ पे जैसे ही हम लोग क्वांटिटी पुट करेंगे ना, जैसे बोला हमको पचास पीस चाहिए, ऑटोमेटिकली पचास पीस का आ जाएगा।
तो ये हो गया आपका QUOTATION BILL। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिसमें हम लोग अपने कंपनी का सारा QUOTATION वगैरह इनपुट करके पार्टी को सेंड कर सकते हैं। तो इसमें हम लोग को ये सीखने को मिला कि किस तरह से हम लोग पार्टी को QUOTATION BILL बना के दे सकते हैं किसी भी प्रोडक्ट का। और इसको बार बार ये फॉर्मेट को हम लोग को रेडी करना नहीं है। वन टाइम अगर फॉर्मेट हम लोग बना लेते हैं तो बार बार अलग अलग पार्टी को अलग अलग प्रोडक्ट के लिए दे सकते हैं। इसमें चाहे तो हम लोग एक चीज़ और भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे राइट क्लिक करके इंसर्ट करेंगे, एंटायर रो करके ओके कर देंगे। उसके बाद यहाँ से तीन लाइन सिलेक्शन करके यहाँ से इसको मर्ज अक्रॉस कर लीजिएगा और फिर यहाँ से इसको मर्ज अक्रॉस कर लीजिएगा। करने के बाद इसको पूरा सिलेक्शन करिए, सिलेक्शन करके इसको ऑल बॉर्डर्स कर दीजिए। ऑल बॉर्डर्स करके अभी यहाँ पे दे दीजिए कस्टमर नेम, एड्रेस और मोबाइल नंबर। तो अलग-अलग बंदा के लिए अलग-अलग डिटेल्स होगा, इसलिए ये बना लेने से क्या होता है, अच्छा होता है। ये अभी ओवरऑल पूरा सिलेक्शन करके यहाँ से एक बोल्ड बॉक्स दे दीजिए यहाँ से, और इसको थोड़ा सा हाईलाइट कर दीजिए, यहाँ से बोल्ड कर दीजिए, इसको भी यहाँ से थोड़ा सा इस तरह से हाईलाइट कर दीजिए। ये हम लोग का फॉर्मेट रेडी हो गया। ठीक है, तो इसका टॉपिक जो है, तो आज का टॉपिक था QUOTATION BILL। That's all.